Hey guys welcome back to my channel TechPandaWeb और मैं हूं आपका दोस्त राना। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अगर New delhi रेलवे स्टेशन से Anand Vihar रेलवे स्टेशन जाना चाहते हैं या फिर Anand Vihar रेलवे स्टेशन से New delhi रेलवे स्टेशन आना चाहते हैं तो आपको कौन सी मेट्रो लेनी है, कहाँ से चेंज करना है, कितना टाइम लगेगा, ये सारी जानकारी आज की वीडियो में दूंगा। अगर वीडियो आपको हेल्पफुल लगेगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो दोस्तों, बात करें मेट्रो स्टेशन की तो दोनों रेलवे स्टेशन के पास में ही आपको मेट्रो स्टेशन मिल जाता है। जैसे कि आप देख रहे हैं Anand Vihar रेलवे स्टेशन के सामने ही आपको मेट्रो जाती हुई नज़र आ रही है। और अगर आप New delhi रेलवे स्टेशन पे हैं तो जैसे आप अजमेरी गेट के साइड से निकलेंगे तो यहाँ पे जो प्लेटफॉर्म नंबर 16 है उधर के साइड से निकलने के साथ ही आपको एक भोजनालय का बोर्ड दिखता है। यहीं पे new delhi metro station gate number एक का गेट है। यहाँ से बाहर निकलने का रास्ता है, लेकिन जब आप अंदर जाना चाहेंगे तो आपको घूम के इस साइड से आना होगा और फिर आप मेट्रो के लिए अंदर जा सकते हैं। New delhi रेलवे स्टेशन के पास जो मेट्रो स्टेशन है वो New delhi मेट्रो स्टेशन के नाम से ही है। तो यहाँ से आपको एंट्री करनी होगी और जो लाइन यहाँ पे मेट्रो लाइन गई है वो है येलो लाइन। आपको यहाँ से लेना होगा येलो लाइन। येलो लाइन लेके आपको राजीव चौक जाना होगा। राजीव चौक से आपको चेंज करना पड़ता है, वहाँ से आपको ब्लू लाइन लेके उसके बाद Anand Vihar जाना होता है। इसमें जो आपको टाइम लगेगा वो लगभग 45 मिनट का टाइम लगेगा और जो किराया होता है वो मेट्रो का लगभग चालीस रुपये का किराया आपको इसमें लगेगा दोस्तों। तो इस तरीके से आप New delhi से Anand Vihar रेलवे स्टेशन आ सकते हैं। बाई मेट्रो रूट मैंने आपको बता दिया और काफ़ी कम समय लगेगा और काफ़ी कम किराया लगता है अगर आप मेट्रो से आते हैं। और दोनों ही मेट्रो आपको जस्ट रेलवे स्टेशन के पास में मिल जाता है। दोनों का नाम सेम है। Anand Vihar रेलवे स्टेशन के लिए आपको Anand Vihar metro station, New Delhi railway station के लिए आपको New delhi मेट्रो स्टेशन। तो दोस्तों, ये वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा। अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। दिल्ली में बाकी मेट्रो स्टेशन से भी रिलेटेड वीडियो मैंने बना रखी है, आप मेरे चैनल पर जाके चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए take care, bye bye, thanks for watching.